हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम के बारे में। तो सुबह सुबह हम सभी को रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की ऑफिशियल की तरफ से गाइस यहाँ पे बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ यहाँ पे देखने को मिली है हेड कोच को लेके। तो गाइस इस वीडियो में बात करेंगे, साथ में बात करने वाले मेंटोर के बारे में। गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए, सो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। एंड उससे पहले Telegram को ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट Telegram को ज्वाइन कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन पे आप सभी को लिंक देखने को मिल जाएगा। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हम बात करते हैं सबसे पहले गाइस यहाँ पे Mike Hesson and Sanjay Bangar sir के बारे में। इनको गाइस यहाँ पे पूरी तरीके से टीम से बाहर कर दिया गया था, जैसे कि मैंने आप सभी को पहले भी बताया था। और इसी का न्यूज़ गाइस यहाँ पे आज कंफर्म किया आरसीबी के ऑफिशियल ने सुबह सुबह। एंड गाइस यहाँ पे सीधा उन्होंने कंफर्म कर दिया कि पूरी तरीके से गाइस यहाँ पे टीम से लीव हो चुके हैं माइक हेसन एंड साथ में संजय बांगर। एंड उसके बाद गाइस यहाँ पे अपडेट आती है कि आरसीबी के नए हेड कोच यहाँ पे कौन बनेंगे। तो गाइस यहाँ पे एंडी फ्लावर को लेकर रूमर्स आ रही थी, लेकिन गाइस यहाँ पे सुबह सुबह यहाँ पे आरसीबी के ऑफिशियल ने भी ये कंफर्म कर दिया कि एंडी फ्लावर आरसीबी के नए हेड कोच यहाँ पे पूरी तरह से बन चुके हैं। एंड गाइस यहाँ पे आप लोग पिक्चर्स भी यहाँ पे देख पा रहे होगे, आरसीबी के टीम मेंबर्स के साथ भी गाइस यहाँ पे बैठते हुए हम सभी को नजर आए हैं Andy Flower. And Andy Flower की बात करें तो पहले सुपर जायंट्स के कोच हुआ करते थे, लेकिन अब यहाँ पे आरसीबी के टीम के कोच बन चुके हैं एंडी फ्लावर। अब काफी सारे लोग बोलेंगे कि आरसीबी की टीम ने कितना ज्यादा सही किया। देखो अकॉर्डिंग टू मी, मेरे अकॉर्डिंग काफी अच्छा डिसीजन है आरसीबी के टीम के लिए। अब एक नए कोच के आने से टीम के अंदर क्या इम्पैक्ट पड़ता है ये आने के बाद ही पता चलेगा। एंड इनकी क्या स्ट्रैटेजी है, सबसे मेन पॉइंट तो ये है। एंड हमें ये ऑक्शन के टाइम ही पता चल जाएगा कि इनकी क्या स्ट्रैटेजी है, क्योंकि माइक हेसन का जिस तरीके से हम सभी को देखने को मिला था कि जब भी वो कुछ भी स्ट्रैटेजी बनाते थे एंड कोई भी टारगेट प्लेयर का बारे में सोचते थे तो कहीं ना कहीं वो फैंस को बताते थे। तो क्या एंडी फ्लावर वो बताने वाले हैं या फिर सीधा वो ऑक्शन में जाकर ही दिखाने वाले हैं। एंड ऑक्शन में हम सभी को सारी स्ट्रैटेजी इनकी पता चलने वाली है, तो थोड़ा सा हम सभी को वेट करना पड़ेगा। तो अब बात करते हैं गाइस यहाँ पे मेंटोर के बारे में कि आरसीबी के मेंटोर कौन बनने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे आरसीबी के मेंटोर की बात करें तो यहाँ पे एलियन डिविलियर्स, इनके रूमर्स काफ़ी सारे निकल कर आ रहे हैं। एंड आरसीबी के फैंस का कहना है कि यहाँ पे ab de Villiers को ऐसा मेंटोर कम से कम शामिल किया जाए आरसीबी के टीम में। और मुझे ऐसा लग रहा है कि 2024 के आईपीएल में आप सभी को ab de Villiers आरसीबी के मेंटोर बनते हुए नजर आ सकते हैं, बिल्कुल नजर आ सकते हैं। तो आरसीबी के मेंटोर यहाँ पे ab de Villiers ही बन सकते हैं, ऐसी रूमर्स गाइस निकल कर आ रही है और चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा है। आरसीबी के फैंस से दो अपडेट्स निकल कर आ रही थी। अगर आपको दो अपडेट अच्छी लगी तो फटाफट वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड साथ में चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिए फटाफट जाकर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।